If I have hurt anybody's sentiments, I am really, really sorry.
खूंखार आतंकवादी और मर्डरर Lawrence Bishnoi की धमकी के बाद salman Khan ने सबको चौंकाते हुए ऐसा कुछ कह दिया कि सुनकर आप भी हिल जाएंगे। मगर अगले ही पल ऐसी घटना घटी कि सुनकर आपका भी दिमाग हिल जाएगा। जी हां दोस्तों, बिश्नोई समाज को रिप्रेजेंट करने वाले Lawrence Bishnoi जो कि इस वक्त जेल में बंद हैं, उनको उनके समाज ने हीरो की पदवी दी है। जी हां दोस्तों, सुनकर आपको भी अजीब लगेगा मगर ये सच है। उनकी बातें और उनका उठाया हुआ हर कदम उनके समाज पर गहरा असर करता है। मगर जब Lawrence Bishnoi ने salman Khan को जान से मारने की धमकी दी तो हर कोई हैरान रह गया। गौर करने वाली बात यह है कि Lawrence Bishnoi ने salman Khan को काले हिरन की शिकार करने के मामले में धमकी देते हुए कहा था कि आकर हमारे समाज से माफी मांगो या फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ। आप ये भी जान लीजिए कि Lawrence Bishnoi जिस समाज से ताल्लुक रखते हैं उस समाज में काले हिरन की पूजा की जाती है। मगर जब से salman Khan ने अपने एंजॉयमेंट के लिए काले हिरन का शिकार किया है तब से इस समाज में salman Khan के प्रति आक्रोश और बदले की भावना समाई हुई है। Lawrence Bishnoi का बचपन से ही एक ही सपना है, salman Khan को सबक सिखाना। लॉरेंस का सिर्फ इतना ही कहना है, या तो माफी मांगो या जान दो। आप क्या कहेंगे, क्या salman Khan को माफी मांग लेनी चाहिए? आपकी राय हमें comment बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर नहीं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.